Let's fight corona. Corona जो कि एक बहुत ही पेंडेमिक के रूप में हमारे सामने खड़ा है और इससे लड़ने के लिए हमें अपने सारे तरीके अपनाने हैं। तो first of all let's increase our immunity. आपको पता ही है बेटा कि अगर हमारे कंट्री पे सपोज कोई अटैक करना चाहता है एनिमी हमारा, तो हम क्या करेंगे? हम अपने आप को सब तरीके से सेव करेंगे, स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, है ना। तो ऐसा ही corona एक हमारा एनिमी है जो कि हमारी बॉडी पे इफेक्ट कर रहा है, हमारे मेंटल और फिजिकल पावर्स को कम कर रहा है, है ना। तो इसके लिए हमें क्या करना है, अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना है। तो आइए कुछ ऐसे तरीके देखते हैं बेटा कि हम कैसे अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं और इसका सामना कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं जो कि हमारे घर में आसपास मिल जाती हैं इस वक्त, लेकिन क्या ज़रूरत है कि हम उनका रेगुलर यूज़ करें। तो कुछ चीज़ें हैं, देखिए। सबसे पहले सुबह उठते ही खाली पेट लहसुन की 1-2 कलियां लें आप लोग, आप सब लें और घर में भी सबको दें। लहसुन बहुत ज़बरदस्त एंटीबायोटिक होता है और लंग्स के लिए टॉनिक होता है। नीम की पत्ती का सेवन आपको पता ही है, इसमें कितनी ज़बरदस्त कीटाणुओं को मारने की शक्ति होती है। आंवला पाउडर या आंवले का जूस लें। आंवला पाउडर विटामिन सी से भरपूर होता है, आंखों के लिए, बालों के लिए, बॉडी की एनर्जी मेंटेन करने के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। एलोवेरा जूस लें या ताज़ा एलोवेरा की पत्ती में से 2-3 चम्मच उसका गूदा निकालकर उसका सेवन करें। याद रखिए, कड़वा नहीं होना चाहिए। गर्म पानी में आधा नींबू दिन में 3-4 बार घूंट घूंट करके चाय की तरह पिएं। इससे भी विटामिन सी की मात्रा हमारी बॉडी में मेंटेन रहती है। 20 मिनट के लिए सुबह की नरम धूप में बैठना चाहिए, जिससे बॉडी को विटामिन डी पूरा मिल जाए, जितनी उसकी विटामिन डी की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाए। गर्म पानी की दिन में 2-3 बार भाप लेनी चाहिए, जिसमें कुछ हम हल्दी मिक्स कर सकते हैं, अजवाइन, दालचीनी का पाउडर या नीम की पत्तियां या यूकेलिप्टस ऑयल मिक्स कर सकते हैं। कुछ नहीं मिलता तो सिंपल पानी की भाप ले सकते हैं। तुलसी की पत्तियां, अदरक का रस, शहद, काली मिर्च और लौंग को मिक्स करके हमें वो भी लेते रहना चाहिए। गर्म पानी में हल्दी व सेंधा नमक डालकर दिन में 2 बार ज़रूर गार्गल्स करने चाहिए। और बेटा ये सब जो चीज़ें आपको यहाँ बताई जा रही हैं, ऐसा नहीं है कि सब कुछ आपको एक साथ ही इकट्ठा करना है, कुछ अगर नहीं मिल रहा तो नहीं जी ये कैसे नहीं मिला, तो इसमें से हम जो भी मैक्सिमम इसको अप्लाई कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, वैसा करना चाहिए।
मोस्ट इम्पॉर्टेंट गिलोय का काढ़ा, ये हमें पहले भी पता है बेटा कि कितना गिलोय ज़बरदस्त इस टाइम पे हमारी ज़रूरत बन गया है। इसको आयुर्वेद में अमृता कहा जाता है, मतलब ये हमारी सारी बीमारियों के लिए काम करता है जो कि हमारी आयुर्वेद में बताई गई है। उन सभी बीमारियों के लिए गिलोय का काढ़ा बहुत ही ज़्यादा सेफ और इम्पॉर्टेंट है। नारियल पानी अगर आपको अवेल हो सकता है तो ज़रूर पीना चाहिए। हल्का व सुपाच्य भोजन करें। तला हुआ भोजन इन दिनों थोड़े दिन के लिए अवॉइड कर दें, बाहर का तो सोचना ही नहीं है। खजूर, बादाम, मुनक्का, अखरोट, सेब, पपीता, अनार, प्याज का सेवन बहुत करें। ब्रोकली, काले चने का सूप बेटा, या मूंग की दाल, ये सारी कुछ चीज़ें हैं जो कि हमारी बॉडी में स्टेमिना बनाए रखती हैं, एनर्जी देती हैं हमें। हमारे सारे विटामिन्स और जिंक जो आजकल बहुत इंपॉर्टेंट आपने सुन भी रखा होगा, उन सब की सप्लाई पूरी रखती है बॉडी में। रात को गर्म दूध में चौथाई चम्मच हल्दी मिलाकर पीना चाहिए। प्राणायाम व नित्य योग। प्राणायाम आपको पता ही है हम कौन कौन से प्राणायाम कर सकते हैं, अनुलोम विलोम, भ्रामरी प्राणायाम और कुछ भी है ना, सिंपल एक्सरसाइज जो कि बॉडी के लिए ज़रूरी है, हमें ज़रूर करनी चाहिए डेली। और हमेशा सांस लेते हुए आप ये सोचें कि मैं शांति अंदर ले रहा हूँ, मैं अपने अंदर पूरी तरीके से शांत हूँ। और जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं तो आपको क्या छोड़ना है, क्योंकि आप प्यार से भरे हुए हैं तो आपको सबके लिए भी प्यार ही छोड़ना है। ये प्राणायाम हमारे मेंटल स्ट्रेस को दूर करता है बेटा, और जिससे कि हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज होती है। जितना हम स्ट्रेस से, टेंशन से दूर रहेंगे तो हमारी बॉडी का वर्किंग बहुत अच्छा होता जाता है। Clapping therapy, very simple but very very effective. आपने क्या करना है, सिंपल 10-15 मिनट के लिए सबको कहिए घर में, दोनों हाथों को पूरा एक के ऊपर एक हथेली को रख के, फिंगर्स फिंगर्स के ऊपर रख के और कस के ताली बजानी है। इससे हमारी सारी बॉडी के एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स एक्टिव हो जाते हैं और हम अपनी सारी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। Oxygen level within minutes increase होता है। सुबह के समय नाक में तेल की 2 से 4 बूंदें डालें। हम सरसों का तेल ले सकते हैं, शुद्ध सरसों का तेल या देसी घी की कुछ बूंदें। इससे नाक से विषाक्त पदार्थ भी बाहर निकल जाते हैं और कोई भी वायरस बॉडी में एंटर। ये बेटा हमारे सामने हुंजा टी की रेसिपी है जो कि बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है इन दिनों में। Doctor बिष्ट राय चौधरी ने इसकी हमें रेसिपी बताई है। इसमें हमें क्या करना है, तुलसी के पत्ते, पुदीना, इलायची, दालचीनी, अदरक और पानी को इकट्ठा करके बॉईल कर लेना है 7-8 मिनट के लिए। और गैस से उतारने के बाद हम इसमें नींबू का रस और गुड़ मिला सकते हैं।
दिन में 2 बार ज़रूर लेना चाहिए। और ये एक कम्युनिटी है जो कि पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पे है बेटा। वहाँ के लोग इस टी का यूज़ करते हैं और कभी बीमार नहीं होते। उनकी एज 100 से अबव जाती है, हमेशा आज तक उन लोगों ने बीमारी का नाम नहीं देखा। नेक्स्ट, लंग्स को एनहेंस करने के लिए, कैपेसिटी उनकी बढ़ाने के लिए 1 cup of water plus half spoon of ajwain, 1/4 ginger and ठंडा करने के बाद उसमें कच्चा थोड़ा सा हनी मिलाना है हमें, शहद, और उसके बाद पीना चाहिए। ये हमारी लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाता है। आयुष मंत्रालय द्वारा बनाए गए काढ़े का सेवन कर सकते हैं हम और कोरोना वायरस से बच सकते हैं। ये देखिए बेटा, हमारे सामने ये 2 पॉइंट्स हैं, पैरों पे दिखाए गए हैं। ये पैर के अंगूठे और फर्स्ट फिंगर के बीच में थोड़ा सा 2 उंगलियों के गैप के बाद दोनों पैरों में, ये इतना ज़बरदस्त इम्यूनिटी बूस्टर है कि इसके अगर हम रेगुलर इसको यूज़ करते हैं तो हम बीमार होने के लिए तरस सकते हैं। इतना ज़बरदस्त इसमें हमारी इम्यूनिटी बूस्टअप होती है, मिरेकल्स करता है ये बॉडी में। तो 2 से 3 मिनट के लिए हमें ये पॉइंट को ज़रूर प्रेस करना चाहिए। देखिए अब ये कुछ मुद्रा थेरेपी है। आपको पता ही है कि हमारा शरीर 5 चीज़ों से मिलकर बनता है ना, और वही सारी चीज़ें हमारे हाथों में ईश्वर ने दी हैं। इन सारी मुद्राओं को आप देखिए, आपके पास टाइम है, आप सीखिए इनके बारे में और कैसे हम अपने मेंटल और फिजिकल लेवल को सुधार सकते हैं, ये आपको पता चलेगा। ज्ञान मुद्रा जो कि हमारी नॉलेज बढ़ाती है और मन को शांति देती है। आप जितना जितना पढ़ेंगे आपको नॉलेज होती जाएगी। एक्यूप्रेशर थेरेपी, इसके बारे में पढ़िए और सीखिए। हम अपनी सभी बीमारियों का इलाज अपने हाथों और पैरों में दिए गए प्रेशर पॉइंट्स को एक्टिवेट करके कर सकते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, रिलैक्स, आराम से रहिए, शांति से रहिए, टेंशन मत लीजिए किसी भी काम की। जो भी बुरा वक्त है बेटा निकल जाएगा। रीड न्यू बुक्स, अच्छी किताबें पढ़िए। Learn new skills, painting, dance, singing, planting, cooking etcetera. Enhance your knowledge, अपनी नॉलेज को बढ़ाइए, आप कहीं किसी से पीछे ना रहें। इतना इस टाइम को आपने यूटिलाइज करना है जिससे कि आपकी पर्सनैलिटी इम्प्रूव हो। बेटा जैसे जैसे हम अपनी नॉलेज को एनहेंस करते हैं हमारी पर्सनैलिटी अपने आप इम्प्रूव होती जाती है। और पर्सनैलिटी इम्प्रूव करने से पहले भी क्या करना है हमें इम्प्रूव, हमारी मेंटेलिटी, क्योंकि personality doesn't matter, mentality matters first. ठीक है, तो हमें दोनों लेवल्स पे काम करने हैं।
Nature is the supreme healer. Nature, ईश्वर की प्रकृति जो है बेटा, सबसे बड़ा हीलर है। इसको देख के आपके मन में एक शांति की, एक खुशी की लहर दौड़ती है। प्लांट से, नेचर से प्यार करना सीखिए। Be with nature, enjoy its company. ये आपकी सारी टेंशन्स रिलीज कर देगा। मेडिटेट, ध्यान करिए। Give the world good and positive energy. 5-10 minute के लिए धीरे से बिल्कुल शांत होकर बैठना सीखिए, अलग कमरे में, अलग कॉर्नर में, और सोचिए कि मैं शांत हूँ, ये दुनिया भी शांत है, यहाँ हमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब बहुत खुशी से और पॉजिटिविटी से जी रहे हैं। Spread positive vibes, have faith. ईश्वर को अपनी पहली उम्मीद बनाइए, आखिरी नहीं कि जब आप सब जगह से हाथ छोड़ देते हैं जब ईश्वर को याद करते हैं, ऐसा नहीं। सबसे पहला फेथ ईश्वर पे ही रखिए। Keep giving good vibes. Our world needs love, care, faith and positivity. आपको पता ही है कि इस टाइम सबसे ज़्यादा हमें एक दूसरे के साथ की, प्यार की, केयर की और पॉजिटिविटी की ज़रूरत है। तो आइए सकारात्मकता से कोरोना को हराते हैं और पक्का हम होंगे कामयाब।